Welcome friends, last video में हमने जाना था कि vitamin D की कौनसे ऐसी deficiencies हैं जिनको हम identify कर सकते हैं उन symptoms को लक्षणों को हम देख सकते हैं जिनकी वज़े से हमें vitamin D की deficiency होती है और हम कैसे identify कर सकते हैं कि हमें vitamin D की deficiency हो रही है तो जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है उसका link मैंने description में दिया हुआ है वो please उसको देखे आज के इस वीडियो में हम 7 vitamin D के natural sources के बारे में बात करेंगे जिनकी वज़े से चाहें या ना चाहें आप अगर medicine या supplement लेना चाहें तो भी उसके साथ ले सकते हैं otherwise अगर आप नहीं लेना चाहते हैं medicine या supplement आप तो इन चीज़ों को यूज कर सकते हैं और vitamin D की deficiency को पूरा कर सकते हैं तो जिसमें सबसे पहला है friends cow milk cow milk याने की गाय का दूद जो है वो 20% तक आपको daily basis पे vitamin D की deficiency को पूरा कर सकता है क्योंकि गाय का दूद, vitamin D और calcium का एक बहुत ही बड़ा source होता है जो naturally घर पे आपको कभी भी मिल जाएगा और जो भी आप दूद यूज करते हैं उसमें आपको मिल सकता है तो आप दूद तो daily पीते ही हैं उसको एक बार या दिन में दो बार करें तो best रहेगा और vitamin D की deficiency पूरी होने में आपकी मदद करेगा दूसरा source है friends दही दही एक normal और common सी चीज है जो हर घर में बाया जाता है आप डेली बेसिस पे सुबह शाम भी इसको ले सकते हैं चाज की रूप में आप ले सकते हैं या घर में भी जमा के आप ले सकते हैं और ज तीसरा source है friends और इंग जूस और इंग जूस एक बहुत ही एक normal सी चीज है जो आपको लगबग सारी सीजन्स में available हो जाती है तो आप उसको ताजा गिलास में एक निकाल के ना पी सकते हैं और या तो आप उसको breakfast का अपना हिस्सा बना सकते हैं और उसके साथ आप जो है से कहीं भी तब भी आप एक fresh orange juice का glass ले सकते हैं चौथा source है friends दल्या दल्या और ओट्स का आजकल आपने टीवी में बहुत advertisement देखा होगा कि डेली बेसेस पे बहुत advertisements और इन सब चीजों के तो यह सबसे एक अच्छा breakfast menu होता है कि सुबह जो है उसके बास पूरे दिन में भा आपको natural fibers और natural vitamin D की deficiency पूरी करने में आपकी मदद करेगा और काफी अच्छा breakfast और बड़िया breakfast भी हो जाता है पूरे दिन में पूरे दिन भर में आपको अच्छी आसे energy रहेगी उसके बाद अगर आप mushrooms ले सकते हैं mushrooms को पूरा जो है दिन में एक एक दो बार लेने की कोई ज सकते हैं जैसे भी आपको सूट करें मश्रूम में बहुत ही अच्छा source है और वह vitamin D से एकदम भरपूर होता है इसके अलावा मश्रूम में जो है vitamin B1, B2, B5 यह भी चीज़े होती हैं जिसके वज़े से भी आपकी body में काफी energy और काफी जो है अक्टिवनेस throughout the day रहती है आपको थकान मैसूस हो रहे हैं या कुछ भी है या प्रोटीन की जरूवत है ज्यादातर सारे फिजीशन और डॉक्टर्स आपको अंडे खाने की सला जरूर देंगे अप उंडे खाने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि अगर आपको कलेस्ट्रॉल की या कोई हार्ट से ल तो आप करके कह सकते हैं और उसका वाईट वाला पाट भी हाट या गिए है यूद्ट या या सोर्स उंडी तो आप इसको भी यूज कर सकते हैं डेफिजेंस को पूरा करने के लिए 6 тыवा और लास्ट ए पर जो लोग वेज हैं वो लोग जो हैं जो मैंने सिक्स उनको और तरीके बताएं हैं वो यूज कर सकते हैं नाच्रल सोर्सेज जिनसे उनकी वाइटमिन डी की जो प्रॉब्लम है डिफिशेंसी वो पूरी हो सकती है तो फ्रेंट्स ये दो वीडियो से जिसमें एक में मैंने आपको यह बताया था कि वाइटमिन डी की जो कमी है जो सिम्टम्स उसको कैसे अडिन्टिफाई करें और दूसरा वीडियो यह है जिसमें हमने सोर्सेज को के बारे में डिसकस किया जिससे हम वाइटमिन डी की डिफिशेंसी को पूरा कर सकते हैं तो इस चैनल पे बने रही झाल झाल